हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि जो BREAKDOWN आपको देखने को मिलता है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको ज़बरदस्त BREAKDOWN देखने को मिला है। और BREAKDOWN का जो शुरुआत हुआ है लगभग आपका 3150 के लेवल से शुरुआत हुआ है। ये ऑल द वे आपका नीचे गया है और नीचे गिरा है 2600 के करीब, यानी ऑल द वे यहाँ पे हमें लगभग 550 पॉइंट का हमें BREAKDOWN देखने को मिला है। और परसेंटेज की बात करें तो लगभग 17% का BREAKDOWN देखने को मिला है। 17% छोटा मोटा नहीं होता, बहुत ज़्यादा BREAKDOWN होता है, यानी बहुत ज़्यादा इसने गिरावट दिखाया है। तो क्या कोई STRATEGY है, क्या कोई टेक्निक है जिसके बेसिस में हम इस BREAKDOWN को थोड़ा पहले IDENTIFY कर सकते हैं? और यहाँ पे जो 550 पॉइंट का गिरावट दिखा है, क्या हम इसमें से 200 से 300 पॉइंट का भी प्रॉफिट बना सकते हैं? क्या इस BREAKDOWN से हम फायदा उठा सकते हैं? क्या कोई टेक्निक है, क्या कोई तरीका है? जी हाँ, बिल्कुल तरीका है जिससे आप इस BREAKDOWN को काफ़ी पहले IDENTIFY कर सकते हैं। और ये जो 550 पॉइंट का मूव दिखा है, ये जो 17% का गिरावट दिखा है, इसमें से आप 10% तो प्रॉफिट एटलीस्ट आप निकाल ही सकते हैं, यानी लगभग आप 200 से 300 पॉइंट का प्रॉफिट आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये कर कैसे सकते हैं, अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, यही मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा। बस आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ताकि इस तरह के हम इंफॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर बेसिस पे लाते रहते हैं और उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को मिस ना करें। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। तो चलिए इसको हम डिटेल से समझते हैं कि जो BREAKDOWN है उसको हम कैसे IDENTIFY कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो BREAKDOWN को IDENTIFY करना है, इसके लिए हम एक पैटर्न की हेल्प लेंगे। वो पैटर्न हमने पहले से ड्रॉ करके रखा है, देख सकते हैं ये पैटर्न है। इसके बेसिस पे यहाँ पे हम BREAKDOWN को ईजिली IDENTIFY कर सकते हैं। देख सकते हैं ये जो BREAKDOWN हुआ है इसको हमने यहीं पे IDENTIFY कर लिया, यानी काफ़ी पहले इसको हमने प्रेडिक्ट कर लिया बेस्ड ऑन दिस पैटर्न। अब इस पैटर्न का नाम क्या है? इस पैटर्न का नाम है आपका डायमंड पैटर्न। थोड़ा बहुत शेप आपको डायमंड जैसा मिलता जुलता दिख रहा है, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं डायमंड पैटर्न। और ये काफ़ी पावरफुल पैटर्न होता है जो कि हमें BREAKDOWN और ब्रेकआउट फाइंड करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और इसके बेसिस पे आप अपसाइड में जो ब्रेकआउट होता है उसको आप कैसे फाइंड कर सकते हैं, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। लास्ट वीडियो में हमने इसके ऊपर डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं कि हम डायमंड पैटर्न के बेसिस पे ब्रेकआउट को हम कैसे IDENTIFY कर सकते हैं, कैसे फाइंड कर सकते हैं, यानी हम ब्रेकआउट को अर्ली कैसे IDENTIFY कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप BREAKDOWN यानी जो नीचे साइड की तरफ गिरावट दिखाता है उस BREAKDOWN को हम डायमंड पैटर्न के बेसिस पे कैसे अर्ली IDENTIFY करके उसका हम फायदा उठा के प्रॉफिट बना सकते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना, सबसे पहले जो डायमंड पैटर्न के बेसिस पे हम BREAKDOWN फाइंड कर रहे हैं, ये डायमंड पैटर्न कहाँ पे फॉर्म होना चाहिए? ये डायमंड पैटर्न सबसे पहला पॉइंट है कि आपका फॉर्म होना चाहिए रेसिस्टेंस लेवल के पास, यानी ये आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होना चाहिए। कुछ पॉइंट है उसको हम ध्यान में रखेंगे तभी हम यहाँ पे सही तरीके से फिल्टर कर सकते हैं, ट्रैप से बच सकते हैं और ईजिली हम BREAKDOWN या फिर ब्रेकआउट को IDENTIFY कर सकते हैं। दूसरा, ये जो पैटर्न बनता है ये कैसे पैटर्न बनता है, इस पैटर्न को समझिए। सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे प्राइस का एक्सपेंशन होता है, यानी प्राइस का जो विथ है वो यहाँ पे इंक्रीज होता है और उसके बाद सेकेंड हाफ के बाद इसका जो विथ है वो आपका डिक्रीज होने लगता है। यानी सबसे पहले यहाँ पे एक्सपेंशन होते हैं इस तरीके से और उसके बाद हमें इस तरीके से कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है और यही दोनों को ज्वाइन करेंगे तो इस तरीके का डायमंड शेप का फॉर्मेशन होता है, इसलिए इसको बोला जाता है डायमंड पैटर्न। तो पहला पॉइंट हमें रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना है। दूसरा पॉइंट हमें क्या फाइंड करना है वो मैं भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आपको फाइंड करना है कि आपको एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होना चाहिए, यानी इसको आप दूसरे तरीके से और फाइंड कर सकते हैं। इसको भी क्लियर कर देता हूं ताकि आपको समझ में आसानी से आ जाए। दूसरे तरीके से इसको फाइंड कर सकते हैं कि ऊपर में आपका फर्स्ट हाफ में हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए और नीचे में आपका लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए फर्स्ट हाफ में। सेकेंड हाफ में क्या होगा, इसका अपोजिट, यानी सेकेंड हाफ में यहाँ पे आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए और नीचे में आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए। यानी फर्स्ट हाफ में higher high lower low, second half में लोअर हाई और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए। ये IDENTIFY कर लेंगे तो आपका ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, डायमंड शेप का पैटर्न बन जाएगा। तो सेकेंड पॉइंट क्या है, हायर हाई और लोअर लो पैटर्न को हमें IDENTIFY करना और फिर इसका वाइस वर्सा। बस यहाँ पे हमें यही दो चीज IDENTIFY करना, उसके बाद यहाँ पे हमें डायमंड पैटर्न एकदम क्लियर कट मिल जाएगा। अब इस पैटर्न में सबसे खासियत बात क्या है कि जैसे ये पैटर्न कंप्लीट हुआ आपको यहाँ पे टारगेट प्राइस दे देता है, यानी जब भी ब्रेकआउट देखने को मिलेगा वो अलग बात है, लेकिन आपको किस टारगेट प्राइस के लिए जाना है, यानी टारगेट प्राइस क्या होना चाहिए वो आपको यहीं पे मिल जाएगा। यानी अगर आप इसके लोएस्ट पॉइंट और हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन कर दें और जितना पॉइंट का लाइन बनता है या जितना पॉइंट होता है सेम पॉइंट के हम टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे जब भी हमें ब्रेकआउट या फिर BREAKDOWN देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम BREAKDOWN के लिए जा रहे हैं तो हम इसके हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन कर लिए, लगभग आपका 550 पॉइंट के करीब हुआ है। तो यहाँ पे लगभग हम राउंड फिगर में 500 पॉइंट्स के टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे और यहाँ पे हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पॉइंट हो जाता है, लगभग आपका ये 17% करीब हो जाता है, तो उससे पहले कभी भी हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है, इसलिए हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करेंगे ताकि रिवर्सल में हमें ज़्यादा नुकसान ना हो, एटलीस्ट हमारा प्रॉफिट अच्छा खासा सिक्योर होते चले।
अब यहाँ पे हमें एंट्री कैसे लेना, टारगेट प्राइस तो हमने डिसाइड कर लिया, अब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना, दो इंपॉर्टेंट चीज, एसएल और एंट्री पॉइंट, यानी हमें यहाँ पे सेल कब करना है वो हमें IDENTIFY करना है। तो चलिए इसी को IDENTIFY करते हैं और ये चीज़ आपको ध्यान से समझना है। मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था, सेम पैटर्न यहाँ पे भी अप्लाई करना है। तो जैसे ही कोई कैंडल इस लाइन को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दे, उसके बाद जैसे ही अगला कैंडल किसी भी लेवल पे ओपन होगा वहां पे हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे सेल साइड की तरफ। तो देखिए ये कैंडल ब्रेक करके इसके नीचे आया, लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं दिया है, फिर प्राइस ऊपर गया, फिर ये कैंडल आपका गैप डाउन खुला है, मतलब ये कैंडल इसके नीचे क्लोजिंग हुआ, तो अगला कैंडल यहाँ पे हम क्या लेंगे, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, और यहाँ पे हम क्या करें, सेल करें। तो सेल किस लेवल पे करेंगे, लगभग ये आपका है 3100 करीब, यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। और यहाँ पे राउंड फिगर में हम 500 पॉइंट्स के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जाएंगे और हर एक 100 पॉइंट के टारगेट प्राइस पे अपना स्टॉप लॉस 100 पॉइंट ऊपर इंक्रीज करते हुए चलेंगे। उसके बाद प्राइस नीचे गया और लगभग ये आपका 2600 के लेवल को टच किया, यानी इस पर्टिकुलर लेवल से बात करें तो यहाँ से लगभग 500, इनफैक्ट इससे थोड़ा सा ज़्यादा ही अपसाइड मूव दिखा, यानी यहाँ पे हमें 500 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल गया। और कितने दिनों मिला है ये भी इंपॉर्टेंट देखना है आपको, लगभग 1 2 3 4 5 6, यानी 6 ट्रेडिंग सेशन में ये आपको कितना प्रॉफिट दे दिया, लगभग 17% का प्रॉफिट दे दिया, यानी 500 पॉइंट का प्रॉफिट हमें मिल गया किसमें, एशियन पेंट्स में। अब आप नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट है और ये स्टॉक्स एफ एन ओ में अवेलेबल है, तो यहाँ पे आप चाहो तो फ्यूचर में या फिर ऑप्शंस में ट्रेड करके इस तरह का प्रॉफिट आप बना सकते हो। तो यहाँ पे आप फ्यूचर्स में कैसे ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में तो सिंपल है, लेवल के बेसिस पे कर सकते हो। ऑप्शंस में करना है तो ऑप्शंस में चाहो तो आप एट द मनी 31,000, 3100 के पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हो, या नहीं तो इन द मनी जाना है तो 3200 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आप बाई करके इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हो। कितना सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं करना, हमें बस दो चीज़ IDENTIFY करना है। क्या, सबसे पहले एक्सपेंशन, कॉन्ट्रैक्शन, फिर आपका higher high lower low pattern को IDENTIFY करना, और ये कहाँ पे फॉर्म होना चाहिए, रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होना चाहिए। बस यही चीज़ हमें देखना है। इसके बाद हमें ऑटोमेटिकली टारगेट मिल जाएगा, एंट्री पॉइंट मिल जाएगा, स्टॉप लॉस सारा कुछ हमें यहाँ पे वेल डिफाइंड मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम और भी एग्जांपल के थ्रू आपको समझाते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। ये एग्जाम्पल है आपका टाइटन का, और यहाँ पे हमें डेली चार्ट ही इस्तेमाल करना। अब बहुत सारे लोगों को टाइम फ्रेम को लेके क्वेश्चन रहता है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में एड्रेस नहीं किया था। तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ डेली टाइम फ्रेम इस्तेमाल करना, क्योंकि यहाँ पे हमें कैंडल स्टिक में मैच्योरिटी चाहिए, तभी हमें वो पैटर्न देखने को मिलेगा। और कैंडल आपका सबसे मैच्योर डेली माना जाता है, इसलिए यहाँ पे हम डेली टाइम फ्रेम लेंगे, इससे नीचे टाइम फ्रेम में नहीं जाएंगे। अगर आपको इसके बेसिस पे ट्रेड करना है तो डेली टाइम फ्रेम में आना पड़ेगा, अदरवाइज आप इसको छोड़ सकते हैं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, इसके बेसिस पे ट्रेड कीजिए। ट्रेड करना है तो डेली में करना, नहीं करना तो मत कीजिए।
उसके बाद यहाँ पे हमें क्या IDENTIFY करना, सबसे पहले प्राइस का एक्सपेंशन होना चाहिए, यानी इसका विथ इंक्रीज होना चाहिए, इंक्रीज हो रहा सेकेंड हाफ में डिक्रीज होना चाहिए, डिक्रीज हो रहा, क्लियर कट हमें पता चल रहा है। ऐसे आप नेक्स्ट आई से भी देख सकते हैं, अगर मैं इसको हाइड कर दूं तो आप यहाँ पे IDENTIFY करोगे तो नेक्स्ट आई से भी देख सकते हो कि प्राइस का एक्सपेंशन हो रहा है, उसके बाद कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो नेक्स्ट आई से इसको आपको IDENTIFY करना आना चाहिए, क्योंकि हमेशा आपको पैटर्न ड्रॉ किया हुआ नहीं मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए पैटर्न ड्रॉ करता हूँ, तो जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उसको थोड़ा सा आपको लाइव मार्केट में प्रेजेंस ऑफ माइंड इस्तेमाल करना पड़ेगा, तब जाके आपको वो पैटर्न IDENTIFY करना होगा, या नहीं तो आप चाहो तो मार्केट क्लोज होने के बाद भी रिसर्च करके ये सारा पैटर्न IDENTIFY कर सकते हो। अब देखिए, जब पैटर्न ड्रॉ रहता तब IDENTIFY करना थोड़ा आसान रहता, समझ रहे होंगे कि काफ़ी ईजिली IDENTIFY कर सकते हैं। जब मैं हटा देता हूँ तो फिर यही पैटर्न को खोजने में थोड़ा सा आपको खुद से मेहनत करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे पहला चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ हमें क्या देखना, हायर हाई पैटर्न बिल्कुल बन रहा है, नीचे में आपका लोअर लो पैटर्न बिल्कुल बन रहा है। उसके बाद इसके अपोजिट यहाँ पे आपका हायर लो बन रहा है और ऊपर में आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। और ये कोई रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म हो रहा है नहीं हो रहा, देख सकते हैं ये आपका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, लगभग आपका 2700 का इसी के करीब फॉर्म हो रहा है। और प्रीवियस वीडियो में भी आप देख सकते हैं वहां पे भी एक रेजिस्टेंस लेवल था, वहीं पे इसका फॉर्मेशन हो रहा है। मतलब जो भी क्राइटेरिया था सारे को इसने फुलफिल कर लिया है। और ये पैटर्न कंप्लीट होते ही हमें क्या मिलना चाहिए, टारगेट प्राइस मिलना चाहिए। टारगेट प्राइस मिल गया लगभग 430 पॉइंट का। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 430 पॉइंट लगभग कितना होगा, यहाँ पे भी लगभग ये आपका 17% के आसपास रिटर्न दे रहा है। ये नहीं 17% के ब्रेकडाउन के लिए जा रहे हैं और ये 430 पॉइंट के करीब नीचे जाएगा, तो यहाँ पे हम एटलीस्ट साढ़े तीन सौ से चार सौ पॉइंट का प्रॉफिट लेने की कोशिश करेंगे। एटलीस्ट हमें इतना प्रॉफिट तो मिलना ही चाहिए। तो चलिए देखते हैं किसके बेसिस पे हम ब्रेकडाउन को कैसे IDENTIFY कर सकते हैं। अब देखिए, अब देखिए प्राइस आपका और नैरो हो रहा है। अब जितना नैरो हो रहा है हम और कंफर्म होते जा रहे हैं कि हमें जबरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। इसके बाद प्राइस आपका गैप डाउन ओपन हुआ है और जैसे ही प्राइस आपका गैप डाउन ओपन हुआ है और इसके साथ क्या बना है, इसके साथ ये भी फॉर्म किया ओपन इक्वल टू हाई। हाँ, एक और चीज आप देख सकते हैं, प्राइस जब आपका गैप डाउन ओपन हो और ओपन इक्वल टू हाई बनाए तो आपको हाईएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर एसएल रख के यहाँ पे भी आप चाहो तो एंट्री ले सकते हो, नहीं तो आप चाहो तो एसएल प्रीवियस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट को आप रख सकते हो जो कि स्टैंडर्ड माना जाता है। लेकिन अगर बाई चांस आपका गैप डाउन ओपन हुआ है तो वहां पे आप हाईएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर भी एसएल रख सकते हो। यहाँ पे आप मॉडिफिकेशन थोड़ा बहुत कर सकते हो open equal to high criteria के बेसिस पे। तो यहाँ पे दूसरा भी STRATEGY आप थोड़ा बहुत अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इसी पर्टिकुलर लेवल पे एंट्री करेंगे, यानी लगभग यहाँ पे जो हम एंट्री कर रहे हैं 2450 के करीब, 50 से 60 करीब यहाँ पे हम एंट्री कर रहे हैं सेल साइड की तरफ, ठीक है। उसके बाद प्राइस आपका नीचे आया और नीचे ऑल द वे ये आपका टच किया लगभग 2000 के करीब का लेवल। तो यहाँ पे हमें आसानी से फोर थर्टी छोड़ दीजिए, लगभग फोर फिफ्टी पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है। वो भी कितने दिनों में, अगर हम बात करें तो one two three four five six seven eight, eight trading sessions में हमें यहाँ पे लगभग 400 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख गया, यानी लगभग 17% का प्रॉफिट इसने 8 ट्रेडिंग सेशंस में दे रहा है। और ये बहुत बड़ी बात होती है। और इतना प्रॉफिट हम यहाँ पे नीचे में इसको फ्यूचर्स को सेल करके या फिर पुट ऑप्शंस बाई करके कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको जाना है तो ऑप्शंस में मल्टीपल है, यहाँ पे आप चाहो तो 2500 का पुट ऑप्शंस बाई कर लो, या नहीं तो 2400 का पुट ऑप्शंस बाई कर लो। आप यहाँ पे एटीएम पे जाना प्रेफर करना है या फिर आईटीएम पे, यानी इन द मनी या फिर एटीएम एसी दो आपको ऑप्शंस में बाइंग करना, अगर आप ऑप्शंस बाइंग करना चाहते हो तो। इस तरीके से आप ऑप्शंस और फ्यूचर्स में भी ट्रेड करके इस पैटर्न के बेसिस पे आप अच्छे खासे प्रॉफिट के लिए जा सकते हो। इस पैटर्न की खासियत ये है, ये छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं देगा, ये आपको बड़ा प्रॉफिट देगा, लेकिन इसके लिए जो क्राइटेरिया है वो भी सिंपल सा है, तो इसको बिगनर्स भी यूज कर सकते हैं। लेकिन मैंने बताया अभी, और कल से इसको देख के आप ट्रेडिंग करना मत स्टार्ट कर देना। सबसे पहले एटलीस्ट दो महीने इसको बैक टेस्टिंग करना, या नहीं तो पेपर ट्रेडिंग करना है। उसके बाद अगर आपके साथ सारा कुछ सही हो रहा है, वहाँ पे रेगुलर बेसिस प्रॉफिट बन रहा है, तो मार्केट में आना और स्मॉल अमाउंट से शुरुआत करना है। स्टार्टिंग में ही पूरा पैसा नहीं लगाना है, स्मॉल अमाउंट से शुरुआत करना और वहाँ पे भी सही हो रहा है तो फिर आप कैपिटल इंक्रीज कर सकते हैं, और यही सही तरीका है ट्रेड करने का। उसके बाद अगला एग्जाम्पल लेते हैं सीडीएसएल का। अब यहाँ पे हम BREAKDOWN की तरफ जा रहे हैं और सीडीएसएल आपका एफएनओ स्टॉक्स नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ, तरफ नहीं जा सकते हो। यहाँ पे आप एक बेनिफिट उठा सकते हो, अगर आप इसको डिलीवरी में बाई करने जा रहे हो तो एटलीस्ट यहाँ पे आप एक डिसीजन ले सकते हो कि जब हमें ये पैटर्न देखने को मिला है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाइंग अवॉइड करेंगे। और यहाँ पे आपको डुअल बेनिफिट मिलता हुआ दिख रहा है। आप बाइंग अवॉइड करके क्या आप ट्रैप से आप बच सकते हो और जहां पे आपको नुकसान हो सकता था, यानी आप इसको डिलीवरी में बाई करने को जा रहे थे लगभग किस लेवल पे, इसके आसपास आप डिलीवरी में बाई करने को जा रहे थे, ये पैटर्न देख के वहां पे आप एंट्री नहीं लोगे, आप यहाँ पे वेट करोगे, एंट्री आप कहाँ पे लोगे, लगभग आप 1250 करीब लोगे, यानी जहां पे आप 1500 पे एंट्री ले रहे थे वहां पे आप कहाँ पे एंट्री ले रहे हो, लगभग 1250 के आसपास एंट्री ले रहे हो, मतलब ये आपका लगभग 14% जो लॉस हो सकता था वो लॉस आपको सेव कर दिया। तो यहाँ पे आप 14% के प्रॉफिट में ही है, इनडायरेक्टली प्रॉफिट में। तो इस तरीके से आप डुअल बेनिफिट भी उठा सकते हैं। जो स्टॉक्स एफएनओ में नहीं है उसमें भी फॉर्म हुआ है तो आप इस तरीके से बेनिफिट उठा सकते हैं। एफएनओ वाले स्टॉक्स में भी अगर आप डिलीवरी में बाई करते हैं, जैसे टाइटन बहुत सारे लोगों के डिलीवरी में होगा, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कहाँ पे हमें ऐड करना, कहाँ पे ऐड नहीं करना, और 10% का रिटर्न भी मायने रखता, चाहे लॉन्ग टर्म के लिए क्यों ना हो, वो मायने रखता है।
तो यहाँ पे भी वही पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, सेम क्राइटेरिया के बेसिस पे हम IDENTIFY करेंगे। टारगेट प्राइस लगभग बना 200 पॉइंट के करीब और यहाँ पे हम एंट्री लिए हैं और यहाँ पे हमें आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, बस सिंपल सा STRATEGY है, सिंपल सा तरीका है जिसके बेसिस पे आप BREAKDOWN को IDENTIFY कर सकते हैं। और यहाँ पे छोटा मोटा BREAKDOWN नहीं आता, आप सारा एग्जाम्पल देख रहे होंगे, सबसे कम रिटर्न आपको यही दिया है लगभग 14% के करीब। उससे पहले जो भी दो हमने एग्जाम्पल लिया था वो कितना रिटर्न दे रहा था, लगभग वो आपका 17% के करीब रिटर्न दे रहा था। यानी इसके बेसिस पे जो भी स्टॉक्स मिलेगा या फिर निफ्टी या बैंक निफ्टी क्यों ना मिले, उसमें भी हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। और स्टॉक्स की बात करें तो मिनिमम यहाँ पे आपको सेवन टू टेन परसेंट का रिटर्न जरूर मिलेगा, यानी 7 से कम परसेंट का रिटर्न तो यहाँ पे मिलेगा ही नहीं, एटलीस्ट इतना रिटर्न आपको मिलेगा। मतलब आप बिग प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं इस पैटर्न के बेसिस पे। डायमंड पैटर्न नाम से ही पता है कि डायमंड एक्सपेंसिव होता है, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट भी उसी तरीके से ज़्यादा देता है। सो, उम्मीद करते हैं ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, ताकि जब भी हम अगला वीडियो अपलोड करें इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो, वो वीडियो आप तक पहुंच जाए, आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।